Hello friends, welcome to my channel Learn Try and Repeat. ये क्वेश्चन मुझे डाउट आया था। इस क्वेश्चन में उसने कहा है purchase good from Ram rupees sixty thousand on ten percent tradediscount and five percent cashdiscount and paid sixty percent amount by cheque. तो हमें इसकी journal एंट्री पास करनी है। तो हमने गुड परचेज किए हैं राम से, tradediscount है, cashdiscount है और पेमेंट हुई है सिक्सटी परसेंट चेक के थ्रू। सो इसकी journal एंट्री हम पोस्ट करेंगे। इसकी इसमें सिंगल है, you can write journal entry. So journal entry will be purchases account debited to to Ram and उसके बाद कुछ पेमेंट जो है आपने cash में करी है, सॉरी चेक में करी है, टू बैंक अकाउंट है और हमें cashdiscount मिला है। सो हम लिखेंगे to discount received received account. So this will be our entry and narration will be being goods purchase for rupees 60,000 at the rate 10% tradediscount, 5% cashdiscount and paid 60% amount by check. So this will be our narration. So अब हम इसके कैलकुलेशन करेंगे कि इसके अमाउंट्स कैसे आएंगे। सो, ये आप वर्किंग नोट्स में शो करेंगे, वर्किंग नोट्स। सो, सबसे पहले हमें सिक्सटी थाउजेंड के हमने गुड्स को परचेज़ किया है, तो सिक्सटी थाउजेंड में से हम माइनस करते हैं सबसे पहले tradediscount को। हमेशा हमें tradediscount को यहीं पे वर्किंग नोट्स में माइनस करना है, क्यों? क्योंकि ये हमारी हिडन एडजस्टमेंट है। सो, जो tradediscount है वो है आपका टेन परसेंट, ठीक है। सो, हम क्या करेंगे, sixty thousand minus करेंगे sixty thousand into ten so इससे डिस्काउंट का अमाउंट आ जाएगा, ठीक है? तो सिक्सटी थाउज़ेंड ऐसे ही रहेगा, ठीक है? और ये हम करेंगे कैलकुलेट तो ये आपके पास आ जाएगा सिक्स थाउज़ेंड तो सिक्सटी थाउज़ेंड में से सिक्स थाउज़ेंड माइनस करोगे तो फिफ्टी फोर थाउज़ेंड आपके पास आ जाएगा। अब ये जो फिफ्टी फोर थाउज़ेंड है, ये आप परचेजेस के ऑपोजिट लिखेंगे यहाँ पर। फिफ्टी फोर थाउज़ेंड ओके फिर उसने कहा कि जो पे किया है वो सिक्सटी परसेंट है चेक के थ्रू तो हम क्या करते हैं, हम फिफ्टी फोर थाउज़ेंड का सबसे पहले सिक्सटी परसेंट करेंगे। तो फिफ्टी फोर थाउज़ेंड का जब हम सिक्सटी परसेंट करते हैं तो हमारे पास आता है three two four double zero. ये अमाउंट आ जाएगा। अब इसके ऊपर हमें लगाना है cashdiscount. तो इसके ऊपर आप लगाएँगे three two four double zero into five over hundred. तो इसके ऊपर आप लगाएँगे फाइव ओवर हंड्रेड तो आपके पास आएगा one six two zero. This is discount, ये डिस्काउंट है। तो आप इस वाले माइन इस वाले अमाउंट से डिस्काउंट को माइनस करेंगे तो आपके पास आ जाएगा three zero seven eight zero. तो आपके पास ये अमाउंट आ जाएगा। ये जो अमाउंट है ये आप लिखेंगे बैंक के ऑपोजिट, ये वाला अमाउंट आप लिखेंगे डिस्काउंट रिसीव के ऑपोजिट, डिस्काउंट रिसीव्ड के ऑपोजिट। सो यहाँ पे मैं लिख रही हूँ three zero seven eight zero one six two zero. और जो ram के ऑपोजिट अमाउंट आएगा उसकी कैलकुलेशन आप टू वे से कर सकते हैं, या तो आप सीधा कर सकते हैं फिफ्टी फोर थाउजेंड के ऊपर आप फोर्टी परसेंट लगा सकते हैं जो पैसे हमें नहीं आए हैं। तो फिफ्टी, फिफ्टी फोर थाउजेंड के ऊपर forty percent will be two one six double zero. या इसका एक और वे है, आपने अभी टोटल आपके पास फिफ्टी फोर थाउजेंड का अमाउंट था जो आपने पे करना था, उसमें से सिक्सटी परसेंट आप पे कर चुके हो, आप माइनस करोगे तो भी आपके पास twenty one thousand six hundred ही आएगा। सो ये जो twenty one thousand six hundred है ये हम ram के ऑपोजिट लिखेंगे। I hope this is clear, और अगर आपको कोई भी डाउट है आप कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हैं। Thank you.